क्या leaky gut पूरे शरीर को कमज़ोर बीमार करता है? क्या मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम्स आपके leaky gut के कारण होती हैं? क्या leaky gut का कोई नेचुरल ट्रीटमेंट है? आंसर इज कंप्लीटली यस, बिल्कुल। leaky gut की समस्या एक बहुत बड़ी समस्या है। आपका गट का हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है हमारी ओवरऑल हेल्थ के लिए, और यदि आपकी leaky gut है और आपका गट यदि अच्छे से काम नहीं करेगा, यदि आपका गट रिपेयर नहीं होगा, यदि आपका गट का लीकेज ठीक नहीं होगा, तो फिर आपको बहुत सारी समस्याएं पैदा होंगी और वो समस्याएं ठीक करना फिर इम्पॉसिबल होगा। leaky gut के कारण जो कुछ चीज़ें देखी गई हैं, जो रिपोर्टेड हैं क्लिनिकली, उसके बारे में हम बात करेंगे कि आखिर leaky gut से ये सब समस्याएं क्यों आती हैं और इसका रीज़न क्या है। देखो, जो लोग बहुत ज़्यादा एसिडिक यानी बहुत ज़्यादा गरम मसाला मिर्च खाते हैं, जो बहुत ज़्यादा तीखा खाते हैं लोग, या बहुत ज़्यादा एसिडिक फॉर्म ऑफ फूड लेते हैं, या लोग बहुत ज़्यादा जो सो, सोडा पीते हैं, बहुत ज़्यादा जो लोग कोल्ड ड्रिंक पीते हैं या हार्ड ड्रिंक लेते हैं या अल्कोहल लेते हैं, या जो लोग बहुत ज़्यादा स्मोक करते हैं या तम्बाकू खाते हैं, ये देखा गया है कि इस कैटेगरी के लोगों में leaky gut होने की जो संभावना है एक नॉर्मल इंसान से बहुत ज़्यादा होती है। या किसी इंसान को बहुत जल्दी लूज मोशन होता है या उसको स्टूल के साथ ब्लड आता है बार बार और पेट के अंदर क्रैम्प्स आते हैं, जलन होती है, तो फिर ये leaky gut के सिम्टम्स हैं, इंसान को leaky gut हो सकती है। अब leaky gut से नुकसान क्या होता है? सबसे पहले एक जो फ्रीक्वेंट जो मतलब साइनसाइटिस होने की समस्या है, यानी यदि आपको बहुत जल्दी जुकाम होता है बहुत जल्दी जल्दी, तो फिर आपकी leaky gut यानी गट का डिस्टर्बेंस है आपको। फंक्शनल वीकनेस रहती है, शाम होने होने तक आ, लोगों को थकान, कमज़ोरी, एनर्जी नहीं रहेगी, मूड ऑफ हो जाएगा, इरिटेशन होगी, गुस्सा आएगा, वो सब देखा जाता है। आ, मूड बहुत जल्दी फ्रीक्वेंटली चेंज होगा। Joint pain, headache, migraine, fibromyalgia. Fibromyalgia का मतलब अनडायग्नोज पेन रहता है, पेन का कोई रीज़न ही समझ नहीं आता और पेन की जो डिग्री है वो कम नहीं होती और दवाइयों से भी कुछ उसमें काम नहीं होता है, क्योंकि वो जो आपका दर्द है वो गट से और आपके ब्रेन से रिलेटेड है। गट और ब्रेन का जो कनेक्शन आपका लॉस्ट हुआ है उसके कारण आपकी एक साइकोसोमेटिक कंडीशन यानी सोमेटाइजेशन हो जाता है, क्योंकि आपको प्रॉब्लम कुछ हो और होती है और आप समझते कुछ और हैं और सिम्टम्स कुछ और होते हैं, तो ये एक बड़ा कन्फ्यूजन होता है दर्द के लेके। तो वो फाइब्रोमलेजिया हो सकता है, आपको आईबीएस के कारण हो सकता है, या फिर आपको सोमेटाइजेशन के कारण हो सकता है, या कोई फोबिया, कोई डिप्रेशन, ओवर थिंकिंग आपको फॉलो कर रही है, उसके कारण आपको ये रिफ्लेक्शन हो सकता है। डिप्रेशन, एंजाइटी, एडीएस, ट्रॉमा, ये सब चीज़ें बहुत कॉमनली देखी जाती हैं leaky gut में।
एक्जिमा है, एसिडिटी है, हाइपर एसिडिटी कुछ लोगों को देखा जाता है, कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, एक्ने बार बार आते हैं और थायराइड की प्रॉब्लम्स यानी हाइपोथायरॉयडिज्म आपने देखा होगा कि थायरोक्सिन सोडियम कम रिलीज हो रहा है तो फिर आप बाहर से टैबलेट के रूप में उसको लेते हैं। तो ये सब समस्याओं का जो कारण है, जो रूट कॉज है, वो आपकी गट है, वो आपकी leaky gut है। जब तक आप इसको रिस्टोर नहीं करेंगे, जब तक आप इसको रिपेयर नहीं करेंगे, तब तक आपकी प्रॉब्लम्स ठीक नहीं होंगी। और मेडिसिन से आपको टेम्परेरी फौरी तौर पे सिम्टोमेटिक रिलीफ तो मिलेगा, लेकिन इसको पूरी तरह से ठीक नहीं किया जा सकता। इसको पूरी तरह से यदि आपको ठीक करना है तो आपको अपनी लाइफ स्टाइल में, फूड में कुछ बुनियादी बदलाव करने होंगे। और सबसे पहला बदलाव ये करना होगा कि आपके अंदर ही वो बदलाव होगा, वो आपके अंदर ही सब कुछ है, सारी मेडिसिन आपके अंदर ही है। मेरा कहने का मतलब सीधा सा ये है कि आप अपने सलेवा का सिक्रीशन बढ़ाइए, सलेवा को यूज़ करिए। सलेवा का सिक्रीशन बढ़ाने के लिए, यूज़ करने के लिए माइंडफुल ईटिंग करिए, खाने को अच्छे से चबा के खाइए, खाना खाते समय केवल खाने पे फोकस करिए, माइंडफुल ईटिंग, दूसरी चीज़ों के साथ डिस्कनेक्ट करिए, फ़ोन या फिर स्क्रीन के सामने बैठ के या कुछ काम करते समय खाना मत खाइए, बहुत ज़्यादा हरी एंड करी यानी जल्दी में खाना मत खाइए, खाने को अच्छे से चबा के खाइए, एंजॉय करिए, खाने के साथ एक रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करिए जिससे आप खाना प्रॉपरली भी खा पाएंगे, अच्छे से सलेवा भी सिक्रीट होगा, ओवर ईटिंग भी नहीं होगा और फूड एडिक्शन का भी रिस्क नहीं आएगा और खाना खाने के बाद आप अच्छे से सेटिस्फाई भी महसूस करेंगे। दूसरा है, हमारे बॉडी के अंदर जो एंजाइम्स हैं उसका इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। यदि हम गट के प्रॉपर एंजाइम्स को इस्तेमाल करें तो फिर हम अच्छे से डाइजेशन को इम्प्रूव कर सकते हैं, leaky gut को भी रिपेयर कर सकते हैं। उसके लिए आवश्यक है कि आप हरी चटनी खाएं, साग खाएं और जितनी भी आपकी ग्रीन रेड वेजिटेबल्स हैं वो आपके गट को हील करने में काफ़ी मदद करती हैं। आ, बेल पत्थर है, जैसे आपका सेब है, आपका अमरूद है, आपका नाशपाती है, ये सब आपकी गट को काफ़ी हद तक हील करते हैं। ये सब घोल आपकी गट को हील करने में मदद करता है और जितने भी फाइबर रिच फूड हैं वो आपकी गट को हील करने में मदद करेंगे। probiotics लें और फाइबर लें, प्लस आप एंजाइम्स जो हैं आपकी बॉडी में उसका इस्तेमाल करें। आ, तीन चीज़ें हैं जो आपके leaky gut की कॉम्प्ले की प्रॉब्लम्स को बढ़ा देते हैं। एक, बहुत ज़्यादा आप शुगर, वाइट शुगर और बहुत ज़्यादा वाइट सॉल्ट ना लें और कोई भी एसिडिक फूड, वो आपका सिगरेट हो, वो आपका तम्बाकू हो, वो आपका कोल्ड ड्रिंक हो, वो आपका बियर हो, वो आपका अल्कोहल हो, ये सब आपको, और एक्सेसिव आपका सोडा हो, ये सब आपको छोड़ना होगा। इसके जगह आप अच्छे से सूप लीजिए, हरी सब्जियां लीजिए, fruits लीजिए, खिचड़ी, दलिया, पोहा खाइए, तो that will be the helpful. और इससे आपकी leaky gut जैसे जैसे ठीक होगी, आप ओवरऑल हेल्थ को भी इम्प्रूव कर पाएंगे और आप leaky gut के कारण यानी गट के कारण जो समस्याएं डेवलप होती हैं उनसे बच पाएंगे। और ग्रेजुअली कुछ समय तो ज़रूर लगेगा, लेकिन आपकी गट कंप्लीटली रिस्टोर भी होगी and you will फील बेटर, एनर्जेटिक और आप डिसीज फ्री लाइफ फिर आप जी सकते हैं। तो बट ये आपको करना होगा। Thank you very much and take care yourself.